नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे आज के इस नए वीडियो में। और आज के इस नए वीडियो में आप सभी को हम फिर से एक नई जानकारी यहाँ पे बताना चाहेंगे। दोस्तों, मध्य प्रदेश भोज ओपन यूनिवर्सिटी द्वारा दूरस्थ शिक्षा केंद्र के माध्यम से सत्र 2023-25 में अगर आप बीएड और डीएलएड का कोर्स करना चाहते हैं तो इसके जो ऑनलाइन आवेदन है प्रारंभ हो चुके हैं और लिंक भी यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो आप अपना रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो step by step full process के साथ यहाँ पे हम आपको जानकारी बताने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम मुख्य वेबसाइट ओपन करते हैं। इसका डायरेक्ट लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्ट ही आप यहाँ पे पहुँच सकते हैं। यहाँ पहुँचने के बाद हम सर्विस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, थोड़ा नीचे चलेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा BEd DElEd ODL entrance form 2023-25। तो यहाँ पे इसके जो आवेदन है आज से प्रारंभ हो चुके हैं, यानी 24 जनवरी 2024 से प्रारंभ हो चुके हैं और 18 फरवरी 2024 तक चलने वाले हैं। जो इसके पहले नोटिफिकेशन आया था उसमें डेट जो है पहले 19 जनवरी का दिया हुआ था, 18-19 जनवरी का दिया हुआ था, लेकिन उस समय पर डेट जो है आपका साइट ओपन नहीं हो पाया था। तो यहाँ पे आपका डेट बढ़ा दिया गया है, 24 जनवरी से 18 फरवरी तक आप अपना आवेदन यहाँ पे कर पाएंगे। सबसे पहले यहाँ पे नोटिफिकेशन दिया गया है, इसको आप क्लिक करके नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं या मुख्य वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद दूसरे नंबर पर आवेदन करने के लिए लिंक दिया गया है सत्तर तेईस पच्चीस के लिए। तो यहाँ पे इसके हम आवेदन करके आपको बताएंगे कि कैसे आप step by step full process के साथ आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। जैसे ही लिंक ओपन करेंगे आप यहाँ पे देख पाएंगे आपको कोर्स सेलेक्ट करना है। तो आप अगर बीएड का कोर्स करना चाहते हैं तो बीएड के ऑप्शन पर क्लिक करना है, डीएलएड का कोर्स करना चाहते हैं तो डीएलएड का ऑप्शन क्लिक करना है। हम दोनों ऑप्शन आपको खोलकर बताएंगे। दोनों की आवेदन करने की प्रोसेस समान है, केवल इसमें जो पात्रता है वो अलग-अलग रखी गई है, तो उसे भी हम समझा देंगे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, हम आपको सबसे पहले बीएड इसके बाद डीएलएड की जानकारी देंगे। दोनों में जो फॉर्म भरने की प्रोसेस है वो समान है, कोई इसमें अंतर नहीं है। बस आपको केवल जो यहाँ पे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट और यहाँ पे आपकी जो पात्रता है वो अलग-अलग है, इसकी भी जानकारी यहाँ पे हम बता देंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बीएड की इंफॉर्मेशन देंगे। बीएड का ऑप्शन ओपन करते हैं। जैसे ही हम बीएड का ऑप्शन ओपन करेंगे तो यहाँ पे हमें सबसे पहले पात्रता देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे हम सबसे पहले ऑप्शन बीएड को ओपन करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको स्क्रीन पर पात्रता दिखेगी। पात्रता आपको विशेष ध्यान रखना है, अगर आपके पास पात्रता है तो ही आप आवेदन करें, अन्यथा आवेदन ना करें। तो इसकी जो पात्रता है हम यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया है इसमें बताया गया है कि आपके पास ग्रेजुएशन एवं पोस्ट ग्रेजुएशन की उपाधि है, जिसमें 50 परसेंट अंकों के साथ आपने उत्तीर्ण किया है। अगर आपने इंजीनियरिंग का कोर्स किया है तो 55 परसेंट अंकों के साथ आपने उत्तीर्ण किया हो तो आप आवेदन कर सकते हैं। एस सी एस टी के लिए पाँच प्रतिशत अंकों की यहाँ पे छूट दी गई है। तो आपके पास ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन का कोर्स है तो आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। साथ ही इसके अलावा आपके पास एक कोर्स होना और अनिवार्य है, यानी आप साथ ही प्रारंभिक शिक्षा में प्रशिक्षित सेवारत अध्यापक, इसके साथ साथ आपने अगर डीएलएड का कोर्स किया है, बीएड का कोर्स किया है, डीएड का कोर्स किया है, बीटीआई, बीटीसी या डीपीआई का कोर्स किया है, फेस टू फेस यानी रेगुलर कोर्स किया है, तो आप इसका आवेदन कर सकते हैं, अन्यथा आवेदन नहीं कर सकते हैं। तो ये जो मुख्य शिक्षक हैं हमारे, जो प्राथमिक शिक्षक हैं, माध्यमिक शिक्षक हैं, जिन्होंने पहले डीएलएड किया है या कोई ये जो कोर्स यहाँ पे दिए गए हैं, ये कोर्स किए हैं, तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। अगर आपने सिंपल ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, इसके बाद आपने कोई पात्रता नहीं है, तो आप इसमें आवेदन नहीं कर सकते। आप फिर special education, BEd special education में आवेदन कर सकते हैं, वहां पे कोई पात्रता नहीं है, केवल आपका ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन हो तो वहां पे आवेदन आपका हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, ये क्वालिफिकेशन है तो आपको यहाँ पे ओके बटन के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया गया है क्या आप चुने गए कोर्स में पात्रता रखते हैं, तो यहाँ पे अगर आप पात्रता रखते हैं तो आपको यहाँ पे हाँ के ऑप्शन पर क्लिक करना है और सबमिट एप्लीकेशन के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो आपका जो आवेदन है यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप आवेदन कर पाएंगे सत्र 2023-25 के लिए। इसके बाद हम थोड़ा सा यहाँ पे डीएलएड का जानकारी दे दें। दोनों की फॉर्म की जो प्रोसेस है समान है, तो हम फॉर्म भर के आपको बताएंगे, तो दोनों में एक फॉर्म भर के बताएंगे, दोनों का आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम डीएलएड की भी थोड़ी सी जानकारी देते हैं। जो छात्र डीएलएड करना चाहते हैं वो डीएलएड का ऑप्शन क्लिक करेंगे, डीएलएड का ऑप्शन क्लिक करेंगे, उन्हें भी यहाँ पे पात्रता दी गई है। पात्रता आपको याद रखना है, आपने कक्षा बारहवीं पास किया हो पचास परसेंट अंकों के साथ तो यहाँ पे आप आवेदन कर पाएंगे। साथ ही यहाँ पे जो है कक्षा बारहवीं आपने 2022 के पहले किया हो, 2022 के बाद नहीं, 2022 के पहले किया हो तो ही आप आवेदन कर पाएंगे। अगर आपने कक्षा बारहवीं का कोर्स 2023 में कंप्लीट किया है तो आवेदन नहीं कर पाएंगे। 2022 के पहले, 21-22 इसके पहले किया हो तो आवेदन कर पाएंगे। एस सी एस टी के लिए पाँच परसेंट अंकों का यहाँ पे छूट दिया गया है। साथ ही जिन आवेदकों के पास किसी भी प्रकार का यहाँ पे जो है आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, यानी कोई अभ्यर्थी जो है प्राथमिक, पूर्व माध्यमिक या माध्यमिक विद्यालय में न्यूनतम दो वर्ष से अध्यापन अनुभव प्राप्त किया है और वो अभी अध्ययनरत हैं, तो आप यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, आप यहाँ पे पात्रता रखेंगे। इसके साथ ही वर्तमान में अभ्यर्थी किसी स्कूल में प्राथमिक, पूर्व माध्यमिक और माध्यमिक विद्यालय में अभी शिक्षक हैं नियमित, वो यहाँ पे आवेदन नियमित, वो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। जो गवर्नमेंट स्कूल में अतिथि शिक्षक के पद पर हैं वो यहाँ पे आवेदन ना करें, उनके लिए यहाँ पे आवेदन प्रक्रिया नहीं है। तो आपको यहाँ पे याद रखना है आपकी पात्रताएं, तब जाकर आप आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप डीएलएड के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो यहाँ पे हाँ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और सबमिट बटन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ पे देख पाएंगे आवेदन प्रोसेस खुल चुका है 2023-25 के लिए। यहाँ पे दोनों की प्रोसेस समान है। आपको हम एक फॉर्म फिल करके बताएंगे, आपका जो है दोनों फॉर्म यहाँ पे आप समझ जाएंगे कि दोनों फॉर्म आपको कैसे फिल करना है। साथ ही यहाँ पे केवल आपको जानकारी जो अलग से दी गई है वो जानकारी यहाँ पे डीएलएड के लिए टीचिंग एक्सपीरियंस का इंफॉर्मेशन यहाँ पे अलग से दिया गया है। यहाँ पे अगर आप डीएलएड का कोर्स करेंगे तो टीचिंग एक्सपीरियंस की जानकारी आपको दे दी है। अगर आप बीएलएड बीएड का कोर्स करेंगे, बीएड का कोर्स करेंगे तो यहाँ पे आपको केवल जो आपने जो आपने अदर क्वालिफिकेशन किया है जैसे डीएलएड, बीएलएड, डीएड, बीटीआई, बीटीसी, उसकी जानकारी देना है। बस इतना प्रोसेस है, बाकी जो प्रोसेस है वो समान है। तो यहाँ पे हम बीएड के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, बीएड का आवेदन आपको फिल करके बताते हैं। इसी टाइप से आप आपका डीएलएड का आवेदन फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले बीएड का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको एग्जाम सिटी सिलेक्ट करना है। एग्जाम सिटी में आप जो भी एग्जाम सिटी है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे मीडियम में इंग्लिश मीडियम से करना चाहते हैं, हिंदी मीडियम से करना चाहते हैं, हम हिंदी सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे हमें चलना है, जो है हमारा स्टूडेंट के जो फर्स्ट नाम है वो यहाँ पे लिखना है। इसके बाद उनका जो जाति है लास्ट नेम में जाति लिखना है, ये आप मार्कशीट के हिसाब से लिखें। इसके बाद इनके पिता का नाम यहाँ पे टाइप करना है, यहाँ पे उनकी माता का नाम लिखना है, यहाँ पे इनका डेट ऑफ बर्थ लिखना है। यहाँ पे आपको आपका जेंडर, जेंडर में आप महिला पुरुष जो भी है सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे मेल फीमेल सिलेक्ट करें। इसके बाद यहाँ पे हम कैटेगरी लिखेंगे। कैटेगरी में आप, आप आपका जो भी कैटेगरी है S C, S T, O B C, E W S, general, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, चाहे आप किसी भी स्टेट के निवासी हों। हम ओबीसी से ओबीसी सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद स्पेशल जो है कैटेगरी में आप यहाँ पे जो है आपके पास किसी प्रकार का जो है यहाँ पे ये कैटेगरी है, जैसे कि यहाँ पे अगर आप डिफेंस पर्सन हैं, यानी कहीं आप आर्मी या डिफेंस में जॉब करते हैं तो वो सिलेक्ट कर सकते हैं। आप अगर हैंडीकैप्ड यानी विकलांगता रखते हैं तो विकलांगता में क्लिक कर सकते हैं, अन्यथा हम इसे नॉन क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको फैमिली इनकम देना है, आपका जो फैमिली इनकम है वो कितने हज़ार है, हम यहाँ पे टोटल चालीस हज़ार लिख देते हैं। आपका जितना भी सालाना इनकम है वो आपको यहाँ पे लिखना है। इसके बाद यहाँ पे आपको आपका धर्म सेलेक्ट करना है, जो भी आपका धर्म है। इसके बाद यहाँ पे आपको जो है स्टेटस सेलेक्ट करना है, आप मैरिड अनमैरिड हैं। इसके बाद यहाँ पे अगर आप मैरिड हैं और महिला उम्मीदवार हैं तो यहाँ पे आपको पति का नाम लिखना है। इसके बाद हम आगे चलते हैं और यहाँ पे आपको जानकारी बता दें, यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं। अगर मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं तो हाँ पे क्लिक, यस पे क्लिक करेंगे, अन्यथा हम यहाँ पे नो पे क्लिक करेंगे। तो अगर आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं तो नो पर, यस पर क्लिक करेंगे। अगर मध्य प्रदेश के मूल निवासी नहीं हैं तो नो पर क्लिक करेंगे। तो हम मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं, हाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको इंडिया सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको एरिया, आप शहरी क्षेत्र से हैं या ग्रामीण क्षेत्र से हैं, शहरी से हैं तो अर्बन और ग्रामीण से हैं तो रूरल सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप एम्प्लॉयड हैं अनएम्प्लॉयड हैं, तो यहाँ पे जानकारी, अगर आप गवर्नमेंट जॉब करते हैं तो एम्प्लॉयड लिखें, अगर आप बेरोजगार हैं और जॉब नहीं करते हैं तो यहाँ पे अनएम्प्लॉयड लिखें। इसके बाद यहाँ पे एम्प्लॉयड टाइप में आपसे गवर्नमेंट, प्राइवेट, अदर पूछा जाता है, तो हम यहाँ पे एम्प्लॉयड नहीं है तो अदर लिख देते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, एड्रेस का इंफॉर्मेशन देना है। जो भी आपका एड्रेस है वो एड्रेस आप यहाँ पर लिखेंगे। ये एड्रेस लिखने के बाद आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो एड्रेस है इसमें ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। ये इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद यहाँ पे आपको ईमेल आईडी, यहाँ पे आपको आपका मोबाइल नंबर दोनों लिखना है। ये दोनों फिल करने के बाद यहाँ पे हमें एजुकेशन का डिटेल देना है, यानी आपका जो योग्यता है उसका इंफॉर्मेशन देना है। सबसे पहले कक्षा दसवीं का जानकारी देंगे, इसके बाद कक्षा बारहवीं की जानकारी देंगे। तो यहाँ पे अगर आप डीएलएड के लिए आवेदन करेंगे तो ये दोनों जानकारी आपको फिल करनी है। अगर आप बीएड के लिए आवेदन करेंगे तो यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन की भी इंफॉर्मेशन देनी होगी। तो यहाँ पे कक्षा दसवीं में सबसे पहले हम बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम लिख लेते हैं। तो हमने कक्षा दसवीं एमपी बोर्ड से किया, एमपी बोर्ड लिखेंगे। पासिंग ईयर हमने कब किया है, तो यहाँ पे हमारा जो कक्षा दसवीं का पासिंग ईयर है वो हम यहाँ पे लिख देते हैं 2015। कितने नंबर हमें यहाँ पे मिले थे, 450 कितने में से मिले थे, टोटल आपको यहाँ पे 600 में से मिले थे, तो 600 नंबर आपको यहाँ पे लिख देना है। तो यहाँ पे आपका जो परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे डिवीजन लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे कक्षा बारहवीं में हमने किस बोर्ड से किया है वो लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे हमारा जो सत्र है किस सत्र में हमने पास किया है वो लिखेंगे। यहाँ पे आपको जो है नंबर लिखने हैं, टोटल कितने नंबर मिले हैं। यहाँ पे हमें 425 मिले हैं, कितने में से, 500 में से। तो हमारा टोटल परसेंटेज है यहाँ पे आ जाता है। इसके बाद हम यहाँ पे डिवीजन लिखेंगे। अब यहाँ पे हमारा बीएड के लिए आवेदन है तो ग्रेजुएशन लिखेंगे, ग्रेजुएशन ये सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे ग्रेजुएशन में हम जो जिस यूनिवर्सिटी से किया है वो लिखेंगे, कब किया है, किस सत्र में पास किया है वो यहाँ पे हम लिखेंगे। कितने नंबर का हमें यहाँ पे टोटल मिले थे, तो हमें यहाँ पे 1600 नंबर मिले थे टोटल। और यहाँ पे टोटल 2000 का हमारा पूरा क्वेश्चन पेपर थे, यानी तीन साल का। इसके बाद यहाँ पे हम जो है इसमें भी डिवीजन लिख देंगे फर्स्ट।
इसके बाद अगर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन है तो यहाँ पे लिखें, अन्यथा हम इसे छोड़ देते हैं। इसके बाद यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है, अगर आप बीएड के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आपके पास जो ये योग्यता है इनमें से आपको जो है इन ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे कि आपके पास डीएलएड का कोर्स है, बीएड का कोर्स है, डीएड का कोर्स है, बीटीआई है, बीटीसी है, ये कोर्स आपके पास हैं तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको ट्रेनिंग प्रोग्राम की जानकारी देनी है, किस मोड से आपने ट्रेनिंग किया था, रेगुलर से, किस कॉलेज से किया था, उस कॉलेज का नाम लिखना है, किस पासिंग किस ईयर में पास किया था वो आपको यहाँ पे लिखना है, और यहाँ पे कितने परसेंटेज आपके थे और कितना डिवीजन यहाँ पे आपका बना था, ये इंफॉर्मेशन यहाँ पे लिखना है। लेकिन अगर आप डीएलएड का आवेदन कर रहे हैं तो डीएलएड के आवेदन के लिए आपको यहाँ पे केवल क्वालिफिकेशन के बाद टीचिंग एक्सपीरियंस लिखना है। टीचिंग एक्सपीरियंस में आपको स्कूल का नाम और एड्रेस लिखना है और टीचिंग एक्सपीरियंस में कितने मंथ का टीचिंग एक्सपीरियंस है वो आपको यहाँ पे लिखना है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हम स्कूल का नाम और एड्रेस लिख देते हैं। एड्रेस लिखने के बाद यहाँ पे हम जो है दो साल से ज़्यादा का अनुभव है तो यहाँ पे हम लिख देते हैं छत्तीस मंथ। इसके बाद यहाँ पे हमारा ये यहाँ पे कुछ नहीं करना है। इसके बाद यहाँ पे हमारा दोनों प्रोसेस समान है। यहाँ पे फीस का डिटेल देख लेंगे, आठ सौ रुपये फीस है, पचास रुपये पोर्टल चार्ज है, आठ सौ पचास रुपये का शुल्क भुगतान करना है। इसके बाद फोटो और सिग्नेचर हमें इस टाइप में अपलोड करना है, यानी हमारा फोटो और सिग्नेचर एक साथ आपको यहाँ पे इस टाइप से लगाना है। इसके बाद हम आगे चलते हैं और जानकारी देख लेते हैं। तो यहाँ पे इस टाइप से आपको फोटो सिग्नेचर लगाना है, इस बॉक्स पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पे अपलोड इमेज के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम जो है फोटो और सिग्नेचर देख लेते हैं। तो हमारा ये फोटो सिग्नेचर जो है आप देख सकते हैं इस टाइप से फोटो सिग्नेचर है, हमें इसे अपलोड करना है एक साथ। तो हम यहाँ पे क्रॉप करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये फोटो और ये फोटो समान हो चुका है। इसके बाद आपको सबमिट बटन के ऑप्शन पर क्लिक करना है, यानी पूरा आवेदन सबसे पहले आप यहाँ पे चेक करेंगे, आपका आवेदन सही है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप जो है सबमिट बटन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे डीएलएड और बीएड के लिए दोनों प्रोसेस समान है, केवल पात्रता की यहाँ पे जानकारी अलग से मांगी गई है। अगर आप केवल ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन है तो आप स्पेशल बीएड के लिए आवेदन कर सकते हैं। स्पेशल बीएड के लिए जो लिंक है वो हम पहले वीडियो बता चुके हैं, वहां पे जाकर आप स्पेशल बीएड के लिए आवेदन कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हम आपको जानकारी दे दें, अगर आप केवल ग्रेजुएशन का कोर्स करा है और अतिरिक्त कोर्स नहीं है आपके पास, अतिरिक्त योग्यता नहीं है, तो आप यहाँ पे जो है स्पेशल बीएड के ऑप्शन पर जाकर जो है यहाँ पे ऑप्शन पर क्लिक करके स्पेशल बीएड का कोर्स यहाँ पे कर सकते हैं। इसके बाद आपको फॉर्म फिल करने के लिए पेमेंट करना है। पेमेंट के बाद आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है और इसके बाद जो अदर जानकारी आती है इसके लिए हम अलग से वीडियो आपको दे।